Hey foodies, welcome to my channel Kiran's cuisine kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ मटका कुल्फ़ी। एकदम बाज़ार जैसा इसका टेस्ट आता है और तीन से चार मिनट में ये बनके रेडी हो जाती है। तो जल्दी से recipe स्टार्ट करते हैं। इस recipe के लिए आपको सबसे पहले लेना है सात से आठ काजू, जिसको रफली कट कर लिया है। फिर यहाँ पे मेरे पास आमंड्स है, जिसको मैंने फाइनली चॉप्ड किया है, और कुछ पिस्ता है। तो मैंने यहाँ पे दस से बारह बादाम ली है और सात से आठ मैंने पिस्ता ली है। इन सबको आप रफली कट कर लें और ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं सूखे होने चाहिए, गीले नहीं होने चाहिए। इन सबको मैंने मिक्सर जार में जो है शिफ्ट कर दिया है। उसके बाद मैं इसके अंदर डाल देती हूँ one fourth cup sugar. Sugar के साथ ही आपको इसको पीसना है ताकि जो dry fruits है उसका ऑयल नहीं छूटे। तो इसको मैंने बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। एक बार मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये बहुत अच्छे से ग्राइंड होना चाहिए, पाउडर फॉर्म में हो जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पे लिए हैं चार मैरी बिस्किट। आप इसकी जगह कोई भी बिस्किट ले सकते हैं जिसका फ्लेवर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं हो, जिसमें स्मेल जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं हो। आप इसकी जगह दो ब्रेड ले सकते हैं, बट क्योंकि लॉकडाउन में ब्रेड नहीं मिल रही है इसीलिए मैंने आपको ये बिस्किट का ऑप्शन दिया है। अगर आपको ब्रेड मिलती है तो आप ब्रेड ही डालिएगा, फिर बिस्किट नहीं डालना है। तो बिस्किट के हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं ताकि हम इसको ईज़िली पीस पाए और मिक्सर जार में इसका एक फ़ाइन पाउडर बन के रेडी हो जाए। तो ये देखिए हमारे बिस्किट जो है टूट गए हैं, तो इसको मिक्सर जार में शिफ्ट कर देते हैं। तो अब जल्दी से मैं इसको ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये हमारा ग्राइंड करके पाउडर जो है रेडी है। इसको भी मैंने बहुत बारीक पीसा है। उसके बाद आपको इसके अंदर डाल देना है two tablespoon milk powder, one cup milk. यहाँ पे आपको फुल क्रीम मतलब फुल फैट मिल्क लेना है। इस recipe के लिए आपको भैंस का दूध लेना है, गाय का दूध यूज़ नहीं करें, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है वन टीस्पून इलायची पाउडर और इसे भी ब्लेंड कर दिया है। तो एक बार मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। क्योंकि अभी हमने इसके अंदर मलाई ऐड नहीं करी है तो ये आपको काफ़ी पतली लग रही होगी, बट इससे ज़्यादा आप इसके अंदर बिस्किट नहीं डालें, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है वन थर्ड कप केसर का मिल्क, सैफरॉन मिल्क। तो मैंने इसके अंदर बारह से पंद्रह जो है सैफरॉन ऐड कर दिया था दूध को गर्म करने के बाद, ताकि इसका जो कलर है वो काफ़ी अच्छा आए और हमें इसमें एक्स्ट्रा कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़े। तो अब आपको इसके अंदर डाल देना है वन फोर्थ कप मलाई। ये दूध के ऊपर जो मलाई आती है ना, ये वही है। और जो मलाई आप यूज़ करते हैं वो फ्रेश होनी चाहिए, छः से सात दिन पुरानी नहीं ले, उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अगर मैं आपको ये स्पून के हिसाब से बताऊं तो आपको फिर पाँच स्पून लेना है, लेकिन बहुत ज़्यादा भर भर के भी नहीं लेना है। इसको ब्लेंड करते समय आपको चार सेकंड चलाना है, फिर बंद करना है, चार सेकंड चलाना है, फिर बंद करना है, कंटिन्यूसली नहीं चलाए।
तो ये हमारा आइसक्रीम का जो मिक्सचर है बन के रेडी है। आप देख सकते हैं कि क्रीम डालने के बाद ये काफ़ी थिक भी हो गया है और इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। अब मैं इसको जो है आइसक्रीम मोल्ड में डाल देती हूँ। तो आज आइसक्रीम को सेट करने के लिए मैं इस तरह की जो मटकी है वो यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह प्लास्टिक या फिर पेपर के जो टी कप आते हैं ना वो यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छे से सेट होती है। तो अब मैं इसको पैक करने वाली हूँ फॉइल पेपर या फिर क्लिंच रैप से, जो आपके पास हो। मैंने यहाँ पे क्लिंच रैप यूज़ किया है, आप इसकी जगह फॉइल पेपर यूज़ कर सकते हैं ताकि जो आइसक्रीम है वो ऊपर से क्रिस्टलाइज्ड नहीं हो। तो मेरे पास ये दो सिकोरे भी थे तो उसके अंदर भी मैंने जो है आइसक्रीम भर दी है और इसे मैं फ्रिज में रख देती हूँ सेवन टू एट आवर्स के लिए। आफ्टर एट आवर्स हमारी जो आइसक्रीम है वो बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो मैं ये क्लिंच रैप जो है हटा देती हूँ और मैं आपको इसको पास में से दिखाती हूँ। तो ये दोनों का मैंने क्लिंच रैप हटा दिया है। उसके बाद मैं इसे गार्निश कर रही हूँ आमंड्स एंड पिस्ता के साथ। जब आप इसे सेट होने के लिए फ्रीज़र में रखते हैं तभी आप जो है इसके ऊपर लगा सकते हैं, तब मैं भूल गई थी लगाना। और इसके ऊपर मैं थोड़े से केसर भी लगा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये लीजिए हमारी मटका कुल्फ़ी जो है बन के रेडी है। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन बटन को प्रेस करना नहीं भूलें। तो हमारी सिकोरा वाली आइसक्रीम भी रेडी है। तो अब मैं आइसक्रीम को आपको देखिए निकाल के बताती हूँ। तो फ्रेंड्स अब आप घर पर ही मटका कुल्फ़ी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं, आपको मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.